दोस्तों ये है यहाँ पे हमारे पास में HUAWEI के ब्रांड न्यू स्मार्टफोन Y9s का बॉक्स, टिपिकल HUAWEI स्टाइलिंग में, जहाँ पे सामने ही झलक मिल जाती है इसके Bezel less Display की। साइड में है Y9s की ब्रांडिंग, जहाँ पे इसका कलर है ब्रीदिंग क्रिस्टल और लगी है इसमें सिक्स जीबी की रैम, वन ट्वेंटी एट जीबी की स्टोरेज के साथ में। अब यहाँ पे मैं करता हूँ इसकी दोनों सील्स ब्रेक और आपको जल्दी से वीडियो को लाइक और शेयर, साथ में चैनल को सब्सक्राइब इसी फोन को जीतने के लिए। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे ऊपर रखा है हमारे पास में यही Huawei Y9s smartphone इसी इंटरेस्टिंग से कलर में। फिर रखा है यहाँ पे दोस्तों ये एक सेक्शन जहां पे है हमारे पास में सिम ट्रे टूल, थोड़ा सा ज्ञान का भंडार, और फिर दोस्तों है ये एक केस फोन के एक्स्ट्रा ताकत के लिए। नीचे है हमारे पास में ये USB A to C cable, फिर है ये एक टेन वाट्स आउटपुट वाला चार्जर और साथ में है ये बेसिक ईयरफोन्स three point five M adapter के साथ में। यहाँ पे मैं जल्दी से फोन की प्रोटेक्शन को रिमूव करता हूं तो सामने कुछ डिटेल्स भी मेंशन्ड है इसी फोन के बारे में। खैर ये दोस्तों इसका फर्स्ट लुक, जहां पे जो कलर है वो डेफिनेटली बहुत अच्छा सा लग रहा है। मैं अगर इसको जल्दी से बूट करते हुए दोस्तों बात करता हूँ कुछ और डिटेल्स और फिजिकल Overview के बारे में, तो यहाँ पे राइट साइड में है पावर लॉक अनलॉक बटन, जहां पे फिंगरप्रिंट स्कैनर भी हमको इंक्लूडेड मिल जाता है इजी अनलॉकिंग के लिए। इसी के ठीक ऊपर है वॉल्यूम रॉकर, ऊपर की तरफ में है सेकेंडरी माइक्रोफोन, एक हाइब्रिड सिम स्लॉट और फिर है ये up down up down up down होता हुआ सिक्सटीन मेगापिक्सल्स का selfie camera. Left side completely neat and clean है और नीचे है ये मस्त सा दिखने वाला three point five M headphone jack, primary microphone, USB C port और स्पीकर ग्रिल। अगर हम देखते हैं बैक साइड को तो मतलब काफी दोस्तों अच्छा सा ये लुक है, जहां पे खैर मुझे Huawei P30 Pro की याद आ रही है, जहां पे कलर्स काफी अच्छे लग रहे हैं और यहाँ पे जो कर्व्ड ग्लास फिनिश है ये डेफिनेटली बहुत प्रीमियम लगती है। यहाँ पे दोस्तों लगा है ये एक Triple Rear camera setup, जहां पे प्राइमरी कैमरा है 48 मेगापिक्सल्स का एफ वन पॉइंट एट एपर्चर के साथ में, फिर है एट मेगापिक्सल्स का अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा, साथ में है कैमरा दो मेगापिक्सल्स का डेप्थ के लिए, नीचे लगा है एलईडी फ्लैश और फाइनली नीचे की तरफ में है HUAWEI की ब्रांडिंग। अब यहाँ पे दोस्तों इस Huawei Y9s में लगी है एक 6.59 इंचेस की एक full H D plus LCD screen, जहां पे कोई नॉच या पंच होल हमको देखने को नहीं मिलता है, मतलब बिल्कुल एकदम क्लीन फुल व्यू एक्सपीरियंस है और स्क्रीन दिखने में डेफिनेटली काफी अच्छा लग रहा है। बात अगर हम करते हैं सॉफ्टवेयर डिटेल्स की तो यहाँ पे दोस्तों ये चलता है EMUI पे, जो कि बेस्ड है एंड्रॉइड 9 पे, लेकिन उम्मीद करते हैं कि एंड्रॉइड 10 जल्दी ही आ जाए। खैर यहाँ पे लगा है HiSilicon Kirin 710F processor और इसी के साथ में है सिक्स जीबी की रैम और वन ट्वेंटी एट जीबी की स्टोरेज। इसी Huawei Y9s में दोस्तों लगी है एक चार हज़ार एम एच की बैटरी और बाकी भी खैर कुछ और इंटरेस्टिंग हमको ऑप्शंस मिल जाते हैं। यहाँ पे अगर हम बात करते हैं कैमरा की तो टिपिकल HUAWEI फैशन में यहाँ पे हमारे पास में कैमरा का यूआई है, जहाँ पे बहुत सारे ढेर सारे मोड्स हैं फोटोज और वीडियोस को क्लिक करने के लिए, जहाँ पे अगर मैं आपसे ये कुछ कैमरा सैंपल्स फिलहाल शेयर कर रहा हूँ जो मैंने इसी दोस्तों यहाँ पे इस बायोमेट्रिक सिक्योरिटी के बारे में, तो ये जो साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर है ये थोड़ा रुक के काम करता है, मतलब एक्यूरेसी में नो प्रॉब्लम, लेकिन एक गैप के बाद में होता है ये फोन अनलॉक। उम्मीद करते हैं सॉफ्टवेयर अपडेट से ये फिक्स हो जाए। बाकी खैर यहाँ पे दोस्तों हमारे पास में कोई फेस अनलॉक का ऑप्शन अवेलेबल नहीं है। तो दोस्तों खैर ये है पूरी कहानी इसी Huawei Y9s Smartphone की, जहां पे अगर आप सोच रहे हैं गूगल सपोर्ट या फिर गूगल ऐप्स के बारे में तो फिक्र नॉट, क्योंकि यहाँ पे दोस्तों कंप्लीट गूगल सपोर्ट मिल जाता है बिना किसी टेंशन के। वैसे खैर कुछ एक्स्ट्रा फालतू ऐप्स भी हैं, लेकिन मैं इसे बिना किसी टेंशन के वन क्लिक में अनइंस्टॉल कर दूंगा। दोस्तों खैर कुछ ऐसा है ये Huawei Y9s smartphone और ये थी इसी के बारे में कुछ इंफॉर्मेशन।